अकाउंटिंग का यूज हम क्यों करते हैं, किस लिए करते हैं। अधिकतर स्टूडेंट के माइंड में जो चीज होती है ना, वो ये चीज होती है कि भाई मेरा सब्जेक्ट कॉमर्स नहीं है, मैं अकाउंटिंग नहीं सीख सकता। मैक्सिमम मेरे पास जब हमारी ऑफलाइन क्लास में भी आते हैं तो स्टूडेंट इसी टाइप के क्वेश्चन करते हैं, ऑनलाइन में भी आप करेंगे ये भी हो सकता है। तो हम यहाँ पर हर चीज के बारे में बताने वाला हूं, आपको सर्टिफिकेट मिलेगा या नहीं, क्लासेस की हमारी मेथड क्या रहेगी, तो हर एक चीज को मैं आपके साथ शेयर करूंगा। आप कमेंट करके पूछते चलेंगे और मैं आपको हर चीज का जवाब भी देते चलूंगा। पहली चीज मैं आपको क्लासेस के बारे में तो बताऊंगा बताऊंगा। पहली चीज, जो क्लास आप ज्वाइन कर रहे हैं ना, इस क्लास को हम पूरे कंप्लीट थर्टी डेज करेंगे। वो डेज से मुझे मतलब नहीं है, मुझे मतलब है कि मैं आपको मैक्सिमम में से मैक्सिमम tally की कंटेंट पूरी प्रॉपर मैं आपको पढ़ाऊंगा। हो सके तो आप किसी का भी सिलेबस मैच कर लीजिएगा, मेरी यूनिक चीजें रहेगी Computer Accounting के अंदर। दूसरी बात, जब आप पूरा कोर्स करेंगे, कोर्स के बाद आपको NETLINK सर्टिफिकेट भी देगा, जो इस बात को आइडेंटिफाई करेगा कि आपको कंप्यूटर का tally prime आता है। थर्ड कंडीशन, आपको हम लोग जो पढ़ाएंगे, देखिए पहली और सेकंड या थर्ड क्लास तक तो मैं आपको सिर्फ इन्वायरमेंट बताते चलूंगा, पर जैसे ही आपके पास रिसिप्ट पेमेंट की एंट्रियां शुरू होगी, मैं आपको पीडीएफ आपके ग्रुप पे डालूंगा, जिसके अंदर एक्सरसाइज करने के लिए एंट्रियां रहेगी और एक उसके साथ में उसका सॉल्यूशन रहेगा। मैं आपको वो चीजें यहां पर पूरा करवाऊंगा और बाय the वे आपको घर भी प्रैक्टिस करना है या आप कहीं कोचिंग में जाते हैं वहां प्रैक्टिस करना है, तो उसके लिए मैं आपको डेली टास्क भी दूंगा। बस आपको थ्री डेज में टास्क नहीं दूंगा या दो दिन तक टास्क नहीं दूंगा, क्योंकि एटलीस्ट शुरुआत में जो tally accounting होती है तो किस किस चीज की जरूरत पड़ेगी वो मैं अपन आगे डिस्कस करने वाले हैं। दूसरी बात है कि जो क्लासेस करने के बाद अगर आपको लगे आप थर्टी डेज बाद आप हंड्रेड एंड वन परसेंट है कि आप कहीं भी Computer Accounting की पोस्ट पे जॉब कर सकते हो। मैं आपके साथ केवल थर्टी डेज के लिए जुड़ा हुआ नहीं रहूंगा, मैं आपके साथ जुड़ना चाहता हूं लॉन्ग टाइम के लिए, ताकि आपको जो चीज मैंने सिखाई अगर उस चीज का आप रियल लाइफ में यूज करेंगे तो मैं हमेशा याद रखूंगा, मैं भी याद करूंगा कि मेरा कोई स्टूडेंट इन इंडिया के अंदर जॉब कर रहा है। आज तक जितने लोग कर रहे हैं अब पंद्रह से बीस साल की जो जर्नी है, इसके अंदर हजारों बच्चे पढ़ाए, हजारों स्टूडेंट जॉब कर रहे हैं। उनकी भी शुरुआत यही थी, जीरो से थी। Computer Accounting की शुरुआत करी, tally से करी। सब्जेक्ट कोई आर्ट्स वाला था, कोई साइंस वाला था, कोई मैथ्स वाला था, और कुछ तो ऐसे थे कि जो टेंथ तक ही पढ़े हुए थे। पर उन स्टूडेंट्स में Computer Accounting करने का एक इंटरेस्ट था, और वो इंटरेस्ट जब उन्होंने शुरुआत करी तो एक या दो दिन तक उनको ऐसा लगा कि यार अकाउंटिंग हार्ड हो सकती है, पर उसके बाद उनको ये हार्ड नहीं लगी। और आज ऐसे स्टूडेंट ट्वेंटी से थर्टी थाउजेंड के लगभग कमा रहे हो। अगर आप उसके एजुकेशन की बात कर रहे हैं तो केवल टेंथ तक पढ़ा। पता है क्यों? क्योंकि उन्होंने जो चीज पढ़ी उसका रियल लाइफ में उन्होंने जाके प्रैक्टिकल किया। मैं भी आपको यही बोल रहा हूं कि आप भी जाएंगे रियल लाइफ में प्रैक्टिकल कीजिए। शुरुआत भले ही इसकी स्लो होगी, कम सैलरी से होगी, आठ दस हजार होगी, मगर एंडिंग तो मैं भी नहीं बता सकता कितनी होगी, क्योंकि जब आप शुरुआत करते धीरे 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 आपकी बढ़ती चले जाती है। अब कहां मिलेगी job? Accounting फील्ड में कहां रिक्वायरमेंट होती है? देखिए, अगर कोई व्यक्ति इंजीनियरिंग करता है तो आप भी जानते हैं कि उसकी जॉब लगेगी मेट्रो सिटीज में जहां पर सॉफ्टवेयर कंपनियां हैं। छोटे शहर में उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी। पर Computer Accounting ऐसी है कि एक छोटे से विलेज के अंदर भी अगर कोई किराना दुकान है, कपड़ा दुकान है या छोटा सा कुछ भी शॉप है, उसको अकाउंटेंट की तो जरूरत पड़ेगी पड़ेगी। हम थोड़े शहर से बाहर निक-, गांव से बाहर निकलते हैं। अगर एक सिटी के अंदर जितने बिजनेसमैन हैं ये कहीं ना कहीं अकाउंटिंग का काम करवाते ही है, क्योंकि खुद बिजनेसमैन अकाउंटिंग इसलिए नहीं कर सकता कि वो मेंटली अपना बिजनेस संभालेगा कि अकाउंटिंग संभालेगा। मैं अपने से शुरू करूं कि अगर मैं मेरी अकाउंटिंग करूंगा तो मैं मेरी क्लास कब लूंगा, और उसका टेंशन तो नहीं लूंगा, तो मुझे भी अकाउंटिंग के लिए एक व्यक्ति को अपॉइंट करना पड़ा, क्योंकि मेरी अकाउंटिंग को भी एक व्यक्ति रेगुलर करेगा, मैं नहीं कर पाऊंगा। और कोई भी बिजनेस का अकाउंटेंट जो होता है, अगर मेरी भाषा में मैं बोलूं तो वो किसी भी बिजनेस का सबसे मेन पर्सन होता है, या पहला पर्सन वही होता है जिसे बिजनेस के कितना उतार कितना चढ़ाव आया।
मैं ये सारी चीजें आप लोगों के साथ इसलिए शेयर कर रहा हूं कि जब आप Computer Accounting की फील्ड में काम करोगे तो मेरी इन बातों को आपको याद रहेगी, करते रहेंगे। तो हम शुरुआत करते हैं, अब हमारी उस चीज के ऊपर हम रेडी हो जाते हैं जो चीज हम करना शुरू कर रहे हैं। और आज हम शुरू कर रहे हैं Computer Accounting का part one, day one. Day one के अंदर सबसे पहले शुरुआत करते हैं कि भाई Computer Accounting शुरू कहां से होगी। जा रहे हैं हम वन बाय वन चीजों को पढ़ते भी जा रहे हैं हम कि कौन सी चीज कब कहां क्या उपयोग आएगी। जब हम Computer Accounting की बात करते हैं ना, तो कई सारे लोग अलग-अलग नेम बोलते हैं। कई बार कोई आता सर मुझे मार्ग सीखना है, कोई आता है सर मुझे बीजी सीखना है, कोई आता है मुझे एसएपी सीखना है, कोई आता है मुझे व्यापार नाम का, कोई जो, कोई क्विक बुक, सब अलग-अलग सॉफ्टवेयर का नाम लेके आते हैं, सबको अलग-अलग अलग-अलग सीखने का बोलते हैं। हम tally सिखाने के लिए आए तो भाई tally क्यों सर आप ये वाले सॉफ्टवेयर, मैं ये भी सिखाता हूं, पर मैं ये tally की बात ये बोलूंगा कि Tally is one software for every business. यानी tally ने अपने सॉफ्टवेयर के अंदर उन सारी चीजों को इन्वॉल्व किया है जो आज के आने वाले सॉफ्टवेयर्स में उपयोग में आते हैं। दूसरी बात, tally की एक सबसे अच्छी विशेषता है, इसने टाइम बाय टाइम अपडेट दिया। मैं अक्सर अपने हर एक लेक्चर में एक चीज हमेशा बोलता हूं कि अगर हम लोग tally सीख रहे तो tally के सीखने से मैं आपको एक अच्छा बेनिफिट बताता हूं। देखो, मैंने सारे सॉफ्टवेयर पे काम किया है, मैंने एसएपी भी सीखा है, फिर, अ, व्यापार भी आता है, क्विक भी, जो मैंने सब सॉफ्टवेयर पे काम किया है। पर tally की सबसे अच्छी विशेषता क्या रही है कि tally अगर आप करके जाते हो तो आप आधे आधे सॉफ्टवेयर का 60-70% खुद ही सीख गए। तो आपसे कोई ये पूछता है कि अकाउंटिंग में tally के अलावा कौन-कौन से एप्लीकेशन आते हैं, तो आप इन नामों को भी याद रखिएगा, क्योंकि इंटरव्यू आपको दे-, ले-, देना है तो इंटरव्यू में कोई कुछ भी बोले भी आपने tally ही क्यों चूज किया, तो हम बोल सकते हैं Tally is one software for every business. यह एक ऐसा सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है जो सभी लोगों को काम में आता है। इसके अंदर अकाउंटिंग को बहुत ही आसान तरीके से पढ़ाया जा सकता, सीखा भी जा सकता है। हम इन चीजों के बारे में बात करते हैं, जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे एक एक चीज को समझेंगे। देखिए, tally कब आया, किसने शुरुआत करी, आज मार्केट में क्या है, वर्जन क्या होते हैं, सब के बारे में मैं एक एक चीज बता देता हूं। आप सोच रहे होंगे कि मैं ज्यादा थ्योरी पे क्यों फोकस कर रहा हूं, मेरा डे वन है। ये डे वन इस चीज को करता है कि जैसे आपने पिक्चर देखी होगी, पिक्चर एकदम कभी डायरेक्ट स्टार्ट नहीं होती। पिक्चर कैसे स्टार्ट होती? टाइटल आता है, प्रोड्यूसर कौन है, डायरेक्टर कौन है, हीरो कौन है, हीरोइन कौन है, हर एक चीज के बारे में बताते, तब जाके हमको पिक्चर के बारे में जब शुरुआत होती है तो समझ में आता है। मैंने भी वैसे ही किया है। अंतर यह है कि ये एक ऐसी पिक्चर है कि इसको आपको थर्टी डेज तक देखते चलना है, और जब थर्टी डेज में जब आपको परफेक्शन आ जाएगा ना, फिर आपसे कोई tally के बारे में क्वेश्चन नहीं करेगा, tally के बारे में आपसे सजेशन लेगा। और जिस दिन सजेशन लेने ले आ गया उस दिन आपका दो दिया हुआ पैसा मेरा वसूल हो गया। जब जिसी ने किसी ने आपसे पूछ लिया कि आपको tally में ये ये वाला आता है ऑब्जेक्ट, आपने बता दिया, मतलब हो गया काम। तो tally आज से नहीं आया, tally कब से आया? tally की शुरुआत हुई थी एक tally के वर्जन 4.5 से। यह tally का एक ऐसा वर्जन था, उस समय कंप्यूटर में विंडो तो आता था, परंतु कंप्यूटर के अंदर माउस से tally नहीं चलता था। तो इस तरीके के tally को ऑपरेट करने के लिए जो ऑपरेटिंग सिस्टम उपयोग किया जाता था वो था एम एस डॉस। और एम एस डॉस एक ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम होता था जिसके अंदर हम केवल माउस से ऑपरेट नहीं, सॉरी माउस से ऑपरेट नहीं करते थे, सब कुछ ब्लैक स्क्रीन के ऊपर कीबोर्ड से ऑपरेट करते। आज भी आप कंप्यूटर चलाते होंगे तो आपने देखा होगा एम एस डॉस प्रॉम्प्ट आता है। अब क्या हुआ कि आवश्यकता है जो होती है, आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है। जब डॉस पे चलता था तो आप लोग मेरे जैसे लोगों ने tally को एक सजेशन दिया कि ये सर tally अगर विंडो पे माउस से क्लिक करके चलता तो बहुत अच्छा होता। तो tally ने क्या करा, फिर एक नया वर्जन निकाला tally 4.5, और इस वर्जन को ग्राफिकल इंटरफेस दिया, मतलब 1996 को दिया, एक ग्राफिक्स के ऊपर दे दिया, मतलब विंडो के ऊपर एक ग्राफिकल इन्वायरमेंट आ चुका था। फिर आया कि और अच्छी पिक्चर ग्राफिक्स चाहिए तो tally का 6.3 वर्जन आया, 2001 में लॉन्च हुआ, और ये फुली विंडोज बेस्ड भी था, मतलब ये ग्राफिकल तो आ ही गया था, और साथ में एक नई विशेषता आई थी, वो था इन्वेंट्री मैनेजमेंट। मतलब हम इस सॉफ्टवेयर के अंदर अकाउंटिंग तो कर ही सकते थे, पर हमारे बिजनेस में जो भी वस्तु परचेस और सेल करते थे उन वस्तु का हम लोग स्टॉक भी मेंटेन करना सीख गए थे। मतलब सॉफ्टवेयर का दो पार्ट होते हैं, एक होता है अकाउंट जिसमें से पैसे का लेन देन होता है, और दूसरी होती है इन्वेंट्री जिसमें कितना माल आ रहा है कितना जा रहा है, इन चीजों को मेंटेन करते हैं। मतलब tally 6.3 ने एक चीज तो दे दी थी हमें, ग्राफिकल मोड भी आ गया था और हमारा इन्वेंट्री मोड आया, परंतु tally आज भी रुका नहीं, tally नहीं रुका, tally ने उस फिर भी अपना काम कंटिन्यू रखा। लोग अपनी कंप्लेंट लेके आए, बिजनेसमैन कंप्लेंट लेके आया, अकाउंटेंट कंप्लेंट लेके आया, tally ने उन सभी सॉल्यूशन, सभी चीजों का सॉल्यूशन किया। और फिर आया tally का 7.2 वर्जन, 2005 में लॉन्च हुआ और उस समय सरकार द्वारा एक इंपॉर्टेंट टैक्स चलता था, उस टैक्स का नाम था VAT tax, value added tax. तो tally ने टैक्स के कॉन्सेप्ट को उसके अंदर रख दिया और क्या बोला कि भाई अब आप इस सॉफ्टवेयर के अंदर आप वेट टैक्स की अकाउंटिंग कर लो। आज भी पेट्रोल वगैरह के ऊपर वेट लगता है, मगर हमारे आज मार्केट में जीएसटी है। मैं इन चीजों के बारे में भी एक क्लास के अंदर अच्छे से अपन इसमें डिस्कस करने वाले हैं। इसके बाद बढ़े हम tally 9.0। इसके बाद ये 2006 में लॉन्च हुआ और ये सबसे बड़ी इसकी विशेषता थी कि ये 13 प्लस लैंग्वेजेस में भी अवेलेबल था। मतलब 9 आया तो आया, पर हमारे देश की जितनी भाषाएं थी, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़, जो भी मराठी आई, गुजराती आई, सारी भाषाओं में आ गया। अब आप सोच रहे हो सर मेरे को तो मराठी नहीं आती। आपको लैंग्वेज आने का टेंशन नहीं है, आप अपनी भाषा में जैसे अपन मोबाइल पे गूगल इनपुट करते हैं, टाइपिंग करते M E R A N M E नाम, के वाई ए क्या, एच ए है, ये सही लिखते थे, तो कंप्यूटर खुद उसको इसमें कन्वर्ट कर देता था। मतलब ये हुआ कि भाई आप tally सीख के गुजरात चले गए, आप tally सीख के राजस्थान चले गए, आप tally सीख के तमिल तमिलनाडु चले गए, अरे भाई सब कहीं भी जाओ, आपको tally का करने का तरीका एक ही उपयोग किया जाता। नेक्स्ट में चलते हैं हम लोग tally ERP 9। ये tally ERP 9 में कुछ चीजें थी समझना, यहां से हमारी शुरुआत होने वाली है।
2019 में आया, 9 में, परंतु ये बिजनेस में कई सारी चीजें रिमोट एक्सेस को लेके आया। मतलब ये है कि मान लीजिए मेरा कंप्यूटर दिल्ली में है और मुझे खंडवा से बैठ के tally करना है, इंदौर से बैठ के tally करना है, भोपाल से बैठ के tally accounting करना है, मैं इंडिया में किसी भी कोने से करूंगा, मगर जहां पर कंप्यूटर का tally सॉफ्टवेयर रखा है वहां पर मेरा डेटा स्टोर होगा। इसको बोलते हैं रिमोट बेस्ड। यानी आजकल देखते हैं ना आप लोग online work, work from home मिलता है, मतलब सर्वर कहीं रखा हुआ है, क्लाइंट आपके यहां बैठे, यहां बैठ के अकाउंटिंग कर रहे हैं। तो tally ने यह भी फैसिलिटी दी है कि भाई आपके पास 10 जगह है आपकी और 10 जगह का सॉफ्टवेयर मेंटेन करना है, तो 10 जगह के लिए अलग-अलग tally मत खर-, खरीदिए, एक सर्वर खरीद लीजिए और दसों जगह की अकाउंटिंग एक जगह हो जाएगा। ऐसा उन्होंने tally ईआरपी में सॉल्यूशन दिया। आगे बढ़े, साथ ही साथ डेटा की सिक्योरिटी भी दे दी और इसके साथ में मल्टी लॉगिन दे दिया। मल्टी लॉगिन से मतलब है एक कंपनी में 10 लोग काम कर रहे हैं, किसी को बोला डेटा एंट्री करो, किसी को बोलो परचेस की एंट्री करो, किसी को बोला सेल की एंट्री करो, सबको अपना अपना टास्क दे दिया, सबको अपना अपना काम दे दिया। तो ये बात शुरू हुई tally ईआरपी में। अब क्या हुआ, tally ने अगले जो चीजें दी, यानी tally ईआरपी के अंदर हम लोगों ने जीएसटी अकाउंटिंग भी पढ़ा 2017 से। तो tally ने अपना नाम वही रखा। tally ने क्या करा, जब मार्केट में जब जीएसटी आया तो tally ने क्या करा, इनके वर्जन अलग-अलग निकाले। यानी tally ने इनके क्या निकाले, रिलीज वर्जन निकाले, रिलीज तो 6.0, 6.4 ऐसे अलग-अलग अलग-अलग वर्जन के रिलीज निकाले। इससे क्या हुआ, तो नया अपडेट करते, इसको हम लोग बोलते हैं tally ने अपने अपडेट देते चला गया। वो tally एक ऐसा सॉफ्टवेयर है, ये आज तक आउटडेटेड इसलिए नहीं हुआ क्योंकि इसने हमेशा मार्केट की डिमांड को समझा। मार्केट की डिमांड को समझने के बाद अपने सॉफ्टवेयर के अंदर उन्होंने इंप्लीमेंट करवाया और फिर उस इन्होंने अपने tally को मार्केट में लॉन्च किया। जैसे सरकार अपने नियम लाती है, tally कंपनी अपने सॉफ्टवेयर में अपडेट लाती है और फिर उसे मार्केट में एक वर्जन के साथ, एक नए नाम के साथ, tally के साथ, एक नए नाम के साथ प्रमोट करती, जैसे आज के समय में मार्केट में चल रहा है tally prime. और tally prime ने अभी हम लोग tally prime के 4.0 आया और अभी tally prime का ही 4.1 है। मैं आपको इन सब चीजों के बारे में शुरू, तो मैं आपको जो सिखाऊंगा वो लेटेस्ट वर्जन सिखाऊंगा tally prime 4.0। यानी आज से जब हम शुरुआत करते हैं तो हम अपना हर चीज को अपडेट करते हुए ही चलेंगे। tally कैसे बना, tally में क्या होता है, tally अकाउंट। कई बार स्टूडेंट जब आता है तो मैं हमेशा यही बोलता हूं, पिक्चर तीन तीन घंटे बाद समझ में आएगी और tally थर्टी डेज बाद समझ में आएगा। जब तक आप पूरा tally नहीं करेंगे तो आप ये नहीं बोल सकते कि मैं tally नहीं सीख सकता, क्योंकि जब आप सीखना शुरू करेंगे तो वह step by one, step by step, step by step आप खुद अपडेट होते चले जाएंगे। ये मेरा एक्सपीरियंस रहा है कि सिखाना कैसा, आप कितना सीख सकते, कहां कहां प्रॉब्लम आ सकती, वो मैं आपके साथ कंटिन्यू चलूंगा। यहां तक हुआ, ये बात हमने यहां तक डिस्कस करी। हम नेक्स्ट चलते हैं कि अब tally के अंदर जब हम जाते हैं, होता क्या है, जब किसी कंपनी में हम काम करने जाते हैं, कुछ ऐसे वर्ड यूज होते हैं ना जिसमें स्टूडेंट को कंफ्यूजन होता है। कैसे? कॉमर्स वाला तो जानने लग गया, आर्ट्स वाला क्या करेगा, मैथ्स वाला क्या करेगा, साइंस वाला क्या करेगा। मैं सभी को बोलता हूं, पहली बात मैंने जब tally शुरू किया तो मैंने एक वर्ड बोला, tally कोई भी सीख सकता है, उसके लिए कोई सब्जेक्ट नहीं, क्योंकि सिर्फ उसको वो वर्ड के मीनिंग समझ में आना चाहिए। पहली बात, इनकम स्टेटमेंट क्या होता है, पहले what is the final account in a business, यानी जब आप जॉब करने जाते हैं तो अकाउंटिंग के अंदर वो कौन-कौन सी चीजें जो सीए चार्टेड अकाउंटेंट आपसे रिक्वायर्ड करता है कि हमें ये रिपोर्ट ला के दीजिए जो हमें अकाउंटिंग में काम आएगी। तो एक आता है हमारा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। ये बिजनेस की वह रिपोर्ट होती है जी, सभी के बारे में मैं स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं और हम यही चीज अंदर पढ़ने वाले हैं। बिजनेस में एक चीज होती है जिसको हम बोलते हैं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। इसका मतलब होता है कि आपने बिजनेस में कितना प्रॉफिट हुआ और कितना लॉस हुआ, इसको देखने को बोला जाता है। एक आती है आपकी बैलेंस शीट। ये बैलेंस शीट ये होता है कि भाई आपको लोगों से कितना पैसा लेना है और आपको लोगों को कितना पैसा देना है, ये चीजें आएगी आपके बैलेंस शीट के अंदर। और भी चीजें आएगी, मैं बेसिक बेसिक चीजें बता रहा हूं। कैश फ्लो, अब कैश एंड फंड फ्लो आता है, कहां कहां से पैसा आया, आपने कहां कहां पैसा दिया, ऐसी सारी चीजें इसमें मिलेगी। ट्रायल बैलेंस हिंदी में बोलते हैं तलपट। हाँ, एक तरफ हमारी असेट्स, लाइबिलिटी, उसके बाद इनकम, इसके बाद एक्सपेंसेस, ये सारी चीजें मिलेगी।
Outstanding is a most important. अगर दुनिया का कोई सा भी बिजनेस उठाइए, अगर आउटस्टैंडिंग मतलब लोगों से लेना पेंडिंग, बाकी पैसा वसूल करते हैं, तो हमें लोगों से कितना आना बाकी है, या बिजनेस में हमने जिनसे माल खरीदा उन्हें कितना देना बाकी है, अगर ऐसी चीजों के बारे में मैं बात करूं तो मुझे आउटस्टैंडिंग वर्ड का यूज करना पड़ेगा कि मुझे लोगों से लेना बाकी है तो मैं लेना बाकी नहीं बोलूंगा, मैं, मैं बोलूंगा मुझे मेरी मार्केट में 50 लाख की आउटस्टैंडिंग है, मुझे लोगों को, कंपनियों को पच्चीस हजार रुपया देने की आउटस्टैंडिंग बाकी। और जब आउटस्टैंडिंग वर्ड आप बोलोगे तो आपको कोई भी व्यक्ति ये बोलेगा नॉलेज है इस बंदे को Computer Accounting का। तो याद रखिएगा, हम एक एक चीज को proper systematic one by one पढ़ते चलते हैं। और GST report is the most important. आज तक लोग जो मांगते थे, सीए माँगता था इतनी रिपोर्ट, पर अब सीए बोलते हैं कि मुझे <clears throat> जीएसटी रिपोर्ट ला के दीजिए। और जब वो जीएसटी रिपोर्ट की मांग करेगा तो आपको इस चीज का नॉलेज होना चाहिए कि सामने वाला जीएसटीआर वन भी मांग सकता है, सामने वाला यानी सीए आपसे बोलेगा जीएसटीआर टू क्या होता है, या आपको बोले कि जीएसटीआर थ्री बी रिपोर्ट क्या होती है, या आपको बोले कि जीएसटीआर फोर रिपोर्ट क्या होगी। तो याद रखिएगा इन सारी रिपोर्ट के बारे में जब जिस दिन से मेरा जीएसटी स्टार्ट करूंगा मैं उस दिन आप लोगों के साथ हर चीज को शेयर करूंगा। कोशिश करूंगा मैं आपको ज्यादा से ज्यादा चीजें देने की। आप सीखने, सीखते रहिए और मैं आपको सिखाते रहूंगा। इन्हीं चीजों को मैं एक एक करके बताते चल रहा हूं। आप लोगों को कोई चीज कंफ्यूज करे, कोई चीज समझ में नहीं आए तो आप मुझे कमेंट करके भी बता सकते हैं कि कोई चीज आपको नहीं आ रही है। ऐसे हम लोग एक एक चीज आपके इसमें जो कमेंट्स, कमेंट बॉक्स में आप लोग लिख सकते हैं। जो जो लोग इसमें कनेक्ट हुए वो भी अपना नाम लिखेंगे तो मुझे अच्छा लगेगा कि यार कोई व्यक्ति कनेक्टेड है। मुझे ऐसी फीलिंग आना चाहिए कि कोई ना कोई मेरे सामने बैठ के पढ़ रहे हैं। और जब आप अपना नाम लिख के मैसेज करते हो तो हमें भी अच्छा लगता है कि यार कोई व्यक्ति बच्चा पढ़ रहा है, दोस्त पढ़ रहा है, स्टूडेंट पढ़ रहे हैं, हमें भी अच्छी फीलिंग आएगी। बढ़ते हैं आगे हम लोग इन चीजों के बारे में हम आगे वन बाय वन एक एक करके चीजों के बारे में हम पढ़ते चलेंगे। अब हमारी बात शुरू हुई है अकाउंटिंग की, जहां से हम अपने स्टूडेंट को शुरुआत करते हैं। भाई अकाउंटिंग क्या होती है, अकाउंटिंग कितने प्रकार की होती है। देखिए ये तरह की अकाउंटिंग होती है मैनुअल अकाउंटिंग।
और दूसरे प्रकार की होती है कंप्यूटराइज अकाउंटिंग। मानते हैं कि हम यही तो सीखने आए हैं, परंतु हमें इतिहास पता होना चाहिए कि मैनुअल अकाउंटिंग क्या होती थी। आपने एक चीज देखी होगी मार्केट में, जब आपने देखा होगा ये सोने चांदी के बिजनेस, सराफा वाले बिजनेस वाले लोग होते हैं, ये क्या करते हैं कि इनके पास एक रेड कलर का बड़ा सा बही खाता होता है जिसको हम बोलते हैं अकाउंट। क्या करते हैं ये अकाउंट का कि जिन लोगों से लेन देन ट्रांजैक्शंस होते हैं ना, उनके लिए मैनुअल अकाउंटिंग चलती थी। मैनुअल अकाउंटिंग में क्या होता था, हाथ से अकाउंट लिखा जाता था। मैंने किसी व्यक्ति को माल बेचा तो उसका नाम से मुझे लिखना पड़ता था कि भाई मैंने एबीसी को पचास हजार रुपए का माल बेचा। अब एबीसी दो चार दिन आठ दिन बाद आया तो फिर मुझे क्या करना पड़ता था, मान लीजिए उसने ट्वेंटी फाइव थाउजेंड दिए, जो भी डेट को दिए, तो मेरे को ऐसा ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज का प्राप्ति लिखना पड़ती थी। अगर मैं बोलूं कि ये अकाउंटिंग बहुत हार्ड होती थी, क्योंकि इस तरीके की जो अकाउंटिंग होती थी ना, इसमें हमें सभी चीजें, हर रिपोर्ट, बैलेंस शीट हमें बनाना पड़ती थी, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट हमें निकालना पड़ता था, ट्रायल बैलेंस हमको निकालना पड़ता था, यानी कि हर एक चीज की रिपोर्ट हमें ही जनरेट करना पड़ती थी। तो ये अकाउंटिंग बहुत कठिन थी। मैंने कुछ समय हमने की थी, लोगों का पैसा आया उसकी एंट्री करो, कितना लेना उसकी एंट्री करो, और सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी इस प्रकार की अकाउंटिंग में नो चेंजेस, किसी भी प्रकार का चेंजेस नहीं कर सकते थे। और अगर आपने कुछ पैसा किसी को दे के काट के लिख दिया और फिर उसको मिटाया या उस पेज के एक पेज को फाड़ के दिया, तो सीए उस समय ऑडिट नहीं करते थे। मतलब पेपर आपने कुछ डिस्टर्ब किया, ऐसी चीजें एक प्रॉब्लमेटिक होती थी। परंतु समय बदला, टेक्नोलॉजी बदली, नियम बदले और हमारी शुरुआत हो गई कंप्यूटराइज अकाउंटिंग की। और जब कंप्यूटराइज अकाउंटिंग आया तो आज हम इसी जनरेशन की बातें भी कर रहे हैं कि मैनुअल अकाउंटिंग वह होती थी जिसमें हम कोई भी अकाउंटिंग का काम हाथों से लिख के करते थे, पेन से करते थे और इसे हर चीज की हर रिपोर्ट हमें मैनुअल बनाना पड़ती थी। बट समय बदला और सॉफ्टवेयर आया, तो जब Computer Accounting की बात आई तो कई प्रकार के मार्केट में सॉफ्टवेयर आए, यानी कि आप अपनी भाषा में ऐप्स बोलते हो, हम उसे बोलते हैं एप्लीकेशन।
तो कई प्रकार के एप्लीकेशन आए और इन एप्लीकेशंस में कई प्रकार के बदलाव हुए, कई तरीके के आए। हम इन्हीं एप्लीकेशंस में एक एप्लीकेशन की बात करेंगे, tally. Tally एक ऐसा एप्लीकेशन है जिसे 1988 को 1988 से बात करते हैं हम, इसे इंडियन कंपनी tally सॉल्यूशन ने बनाया था। पता है tally सॉल्यूशन एक हमारी इंडियन कंपनी, बेंगलोर की कंपनी है, जिसने इस सॉफ्टवेयर को तैयार किया। और सबसे बड़ी इस सॉफ्टवेयर की विशेषता रही है कि इसने अपने सॉफ्टवेयर के अंदर इंडियन अकाउंटिंग सिस्टम को फॉलो किया, यानी हमारे देश में डेबिट क्रेडिट नामे जमा वाली चीजों को मेन यूज में लिया। एक आम व्यापारी भी इसके अकाउंटिंग को आसानी से सीख सकता है। भाई पैसा आया तो क्या करेंगे, पैसा गया तो क्या खरीद करेंगे, माल खरीदा तो क्या करेंगे, माल बेचा तो क्या करेंगे, ऐसी सारी चीजों के लिए बहुत स्टैंडर्ड वर्ड यूज किए जो कि व्यक्ति, आम व्यक्ति इजी तरीके से समझ सकता है। बात बढ़ती थी आगे। दूसरी बात, टाइम बाय टाइम अपडेट, ये मैंने वर्ड अभी आपको पहले बताया, time by time update is a most important. अगर आपकी कंपनी का सॉफ्टवेयर अगर अपडेट नहीं हुआ तो बहुत ही जल्दी आउटडेटेड हो जाएगा। तो याद रखिए tally ने क्या करा, जब सरकार ने वेट लाई तो इन्होंने अपना एक सॉफ्टवेयर लॉन्च कर दिया, जब सरकार ने जीएसटी लाया तो tally ने अपना एक सॉफ्टवेयर लॉन्च किया। मैंने अभी पिछली स्क्रीन पे आपको यही बताया। तो tally क्या करता है, जैसे नए नियम आते हैं अपने सॉफ्टवेयर में अपडेट करता है और अपने जितने भी क्लाइंट होते हैं उनको अपडेट करके भेज देता है। वो फिर आपके मार्केट में आप लोग जैसे जो स्टूडेंट होते हैं उनको हम लोग जैसे अपडेट करते हैं, और हम जब लोगों को अपडेट करते हैं तो वो मेरे हमारे सारे स्टूडेंट कभी आउटडेटेड नहीं होते। आप हमेशा अपडेटेड रहेंगे तो आप हमेशा आउटडेटेड कभी नहीं हो सकते, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। तो टाइम बाय टाइम अपडेट। तीसरा पॉइंट tally के पीछे ये भी रहा कि इस, इसने इंडियन लैंग्वेजेस पे भी फोकस किया। क्या होता था, अभी मैंने बोला कि भाई भारतीय भाषा के अनुसार सॉफ्टवेयर में सब कंपनियों ने नहीं किया, tally ने किया। तो tally को पूरा इंडिया जरूरत पड़ती है, पूरा वर्ल्ड में बड़ी बड़े कंट्री भी इसका यूज करती। क्यों? क्योंकि इसने क्या करा, जैसा देश वैसा वेश, यानी जैसी स्टेट वैसा सॉफ्टवेयर। भाई भाषा बदल दी, गुजरात में गए गुजराती, तेलुगु में गए तो तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, हर भाषा को इसमें इन्वॉल्व कर दिया। तो लोगों को क्या लगा, चलो हमारी भाषा के अनुसार हमारा सॉफ्टवेयर बना। अगली बात करते हैं फ्रीवेयर। फ्रीवेयर भी एक अपने आप में बहुत काम की चीज है। ये फ्रीवेयर क्या होता है समझाता हूं। भाई आपने बोला, कल परसों मेरे पास एक स्टूडेंट का मैसेज है, सर आप सॉफ्टवेयर देंगे कि नहीं? तो मेरे सॉफ्टवेयर देंगे कि नहीं? तो मैंने क्या करा, सॉफ्टवेयर मिलेगा, मैंने कितने इजी तरीके से बोलते हैं मिलेगा। आप सोच रहे हैं अरे सर के पास से देंगे, सर नहीं दे रहे, सर आपको बताएंगे कि ये सॉफ्टवेयर आपको प्रैक्टिकल के लिए किस जगह पे मिलने वाला है अभी कुछ देर बाद। और तब जब भी अगर आपको प्रॉब्लम आएगी तो अगर ऑनलाइन नहीं तो हम यहां से सपोर्ट देंगे आपको। निशा सेन, निशा परमार, अच्छा वेरी गुड। एक ने नाम लिख के मुझे भेजा कि कौन ने ज्वाइन करा क्लासेस, अच्छा लगता है कौन कौन स्टूडेंट है, ताकि बीच में मैं भी बोलते जाऊं कि भाई निशा समझ में आया कि नहीं, या फिर यहां पर लिखा मैंने तो सोमराज समझ में आया कि नहीं। मुझे अच्छा लगेगा ना कि भाई स्टूडेंट को नाम से भी पुकारते हैं, बोलते हैं ना कि ऑनलाइन में भी ऐसी फीलिंग आना चाहिए जो कि ऑफलाइन में क्लास जो हम क्लास में लेते हैं क्लास, वैसी आपको फीलिंग आना चाहिए। आप लोग भी जब कंप्यूटर पे मोबाइल पे बैठ के क्लास अटेंड करें, ऐसी फीलिंग आना चाहिए कि कोई ना कोई टीचर क्लास में पढ़ा रहा है और वो वैसे ही पढ़ा रहा है जैसे हम लोग यहाँ गए। तो जब भी, भी यहाँ पर हम लोगों के पास कमेंट आता है ना, तो हमें भी एक एनर्जी जनरेट होते चले जाती है। बात करते हैं हमेशा धीरे धीरे एक एक पॉइंट के ऊपर हम बात करते हैं। और एक सबसे खप्पे लास्ट खासियत बताता हूं tally की, कि auto generate all report, auto generate report मतलब अपने आप बन जाएगी, सब चीजें अपने आप बन जाएगी। बैलेंस शीट अपने आप बनेगी, प्रॉफिट एंड लॉस अपने आप बनेगा, ट्रायल बैलेंस अपने आप बनेगा, आउटस्टैंडिंग अपने आप निकलेगी। भाई किसी जमाने में बेचारा अकाउंटेंट इस अकाउंटिंग के अंदर बहुत परेशान रहता था। पता है क्यों? वो एक ही जगह की अकाउंटिंग कर पाता था, क्योंकि हाथ से लिखना पड़ता था। आज एक अकाउंटेंट दस-दस जगह की अकाउंटिंग करता है, दस दस लोगों की सैलरी खुद के पास आती है। कितनी आती होगी सैलरी ये मत पूछिएगा, अनलिमिटेड पैसा है। मेहनत थोड़ी सी शुरुआत है, दो चार छह आठ दस महीने थोड़ी सी मेहनत लगेगी बस, फिर आपको कोई भी तकलीफ नहीं आएगी। तरीका क्या रहेगा, मैं आपको गणित भी देते रहूंगा कि आप मार्केट से कैसी जॉब ढूंढेंगे, कैसे लाएंगे, कितने लोगों की अकाउंटिंग कर सकते, तरीका क्या रहेगा, सारे एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर करूंगा। ये चीजें मैंने आपको मैनुअल अकाउंटिंग और कंप्यूटर, तो आज हम जो जी रहे हैं वो Computer Accounting के बारे में ही सारी चीजें आपको हम बताते चलते हैं। कुछ चीजें जो मैं आपके साथ अब डिस्कस करने वाला हूं, जिन अकाउंटिंग के ऊपर हम काम करने वाले हैं, तो मेरी पहली शुरुआत करूंगा मैं जिस सॉफ्टवेयर को मैं आपको सिखाने जा रहा हूं उस सॉफ्टवेयर को बोलते हैं tally prime. अगर कोई पूछे कि आप कौन सा tally सीख रहे, तो आप गारंटेड बोल दीजिए tally prime सीख रहे। और आपसे पूछे tally prime में कौन सा वर्जन, 4.18 है, ये लेटेस्ट वर्जन है जो आपको मैं सिखा रहा हूं। और जब इस लेटेस्ट वर्जन को जब आप अपने कंप्यूटर में सोच रहे होंगे इंस्टॉल कैसे करना है, कैसे इंस्टॉल होगा, उन चीजों के बारे में अपन आज ही से पढ़ेंगे। और जब हम tally की शुरुआत करते हैं तो हमारी पहली शुरुआत होगी कंपनी से। जब हमारी शुरुआत हम कंपनी से करेंगे तो सबसे पहली हर दुकान, हर फर्म, हर कारपोरेट सेक्टर, अगर किसी की स्कूल है, किसी की कॉलेज है, किसी की कपड़ा दुकान है, किसी का कारपोरेट है, किसी की इंडस्ट्री है, वो कुछ भी हो, सभी का एक ही मकसद, एक ही मीनिंग है कि मेरी एक कंपनी है। और tally में जो भी हम अकाउंटिंग शुरू करेंगे या जो भी अकाउंटिंग हम पढ़ाएंगे, एक कंपनी बना के ही अकाउंटिंग करेंगे। यानी जब भी आप किसी व्यक्ति के पास जाएंगे और बोलेंगे कि सर आज से आप आपकी अकाउंटिंग शुरू करना है, तो आप जब जॉब करने जाएंगे आपको दो तरह के लोग मिलेंगे, एक जिनका बिजनेस कई साल से चले आ रहा है और दूसरा वो मिलेंगे जिनका एकदम नया बिजनेस है। मैं दोनों प्रकार की अकाउंटिंग को आपको बताऊंगा कि दोनों प्रकार की अकाउंटिंग में क्या-क्या अंतर रहेगा। तो पहली चीजों से हम लोग चलते हैं कि tally को आप सबसे पहले डाउनलोड कैसा करेंगे और आपको tally पे कैसे काम करना है। तो याद रखिए, सभी लोगों को मैं बता दूं कि अगर आप tally सॉफ्टवेयर के अंदर प्रैक्टिकल करना है तो आपको tally सॉफ्टवेयर कहां से डाउनलोड करना है, आपको tally सॉफ्टवेयर कहां मिलेगा। तो चलिए सबसे पहली शुरुआत करते हैं, हम यहां से शुरू करने वाले हम कि आपको tally कहां मिलेगा। तो आप जब शुरू करेंगे इसमें कैसे कैसे हमको शुरू करना है, तो यहां पर हम जाएंगे, देखते हैं हर एक चीज के बारे में कि tally कैसे शुरुआत होने वाली है। सबसे पहले हमारी शुरुआत, हम इंटरनेट सभी लोग चलाते हैं, तो सबसे पहले जाइएगा आप इंटरनेट एक्सप्लोरर पे। मतलब ये हुआ कि अगर आप लोग tally कर रहे हैं तो tally डाउनलोड कहां से होगा। <coughs> कोई दुकान पे गए, बोले tally डलवाना है, उसने आपसे पैसा ले लिया। करना क्या था, वही काम कर रहा है जो आज अभी करके मैं आपको बता रहा हूं। अब नहीं करना, जो चीज की जरूरत होगी मैं आपको यहां से बताऊंगा, आप अपने घर पे कंप्यूटर में करिए। अगर आपको tally डाउनलोड करना है, tally की प्रैक्टिस करना है, आपके घर कंप्यूटर है, आप जहां जा रहे हैं कोचिंग में कंप्यूटर है, आपके ऑफिस में कंप्यूटर है, कुछ मत कीजिए, ये गूगल पे जाइए और यहां लिख दीजिएगा tally prime. तो जैसे आपने tally prime लिखा तो आपके सामने इतनी सारी चीजें आ गई। आप लिख दीजिए सिर्फ tally prime डाउनलोड पे जाएंगे और क्लिक करेंगे। जिस कंपनी ने tally बनाया वो कंपनी का नाम है tally सॉल्यूशन। और जब आप tally सॉल्यूशन के ऊपर जाएंगे देन क्लिक करेंगे, कुछ नहीं रखना। देख लिया आपके सामने मैंने क्या करा, इंटरनेट एक्सप्लोरर पे गया, गूगल में जाके tally prime लिखा, मैंने स्पेलिंग तो बता ही दी थी, वो tally prime लिखा है। आपको लेटेस्ट पे जाना है और अगर आपको तो देखिए ऑटोमेटिक आ गया, आपको यहां पर लिखा है, आप देखेंगे tally prime 4.1 जो आपको चाहिए, बस डाउनलोड बटन दबाइएगा, कुछ समय तक इंतजार करिएगा, आपके सामने ऐसे कॉर्नर पे पता चलेगा कि tally आपका डाउनलोड हो रहा है। मेरे पास इंस्टॉल है, फिर भी मैं आपको करके दिखाऊंगा। जैसे ही यहां पर जाएंगे आप इसे क्लिक करिए, अपने कंप्यूटर के अंदर डाउनलोड हो गया है। तो बस अब आप जाएंगे तो यहां पर जाके क्लिक करेंगे, ये देखिए मेरे पास ओपन ऑलरेडी हो गया है। ये देखिए अगर मुझे इंस्टॉल करना है मैं टू टाइम्स क्लिक करूंगा, क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी इंस्टॉल है, ये देखिए मेरे पास इंस्टॉल है तो मैं कुछ नहीं कर रहा हूं। आप क्या करेंगे, अगर आपको इंस्टॉल करना है तो बस आप यहां पर जाएंगे। ये मैं अभी अपने पास के tally को मैं हटा देता हूं, आपको जीरो से इंस्टॉल करके दिखा देता हूं। तो आपको जब भी, भी लगेगा तो आप कहीं से भी यूज में ले सकते हैं। मेरे पास ऑलरेडी tally डला हुआ था तो मैं कुछ समय के लिए, आपको ये काम नहीं करना है, आपको तो शुरू से इंस्टॉल करना है। मेरे पास के tally को मैं हटा के आपको जीरो से इंस्टॉल करके दिखाने वाला हूं। तो मेरे पास tally prime डला हुआ था तो मैंने इस प्राइम को गया, मेरे कंप्यूटर में से मैंने अनइंस्टॉल कर दिया। क्यों करा? ताकि मैं आपको ये बता सकूं कि भाई tally मेरे कंप्यूटर में अब तो नहीं अवेलेबल है, अब नहीं अवेलेबल है। मैंने tally सॉफ्टवेयर को डाउनलोड तो कर लिया। देखो डाउनलोड कई बार स्टूडेंट कितनी बड़ी गलती करते, tally का आइकॉन डेस्कटॉप पे दिखता है उसी को कॉपी करके घर ले आते। शॉर्टकट कभी नहीं करना है, आपको डाउनलोड करना है। <clears throat> मैंने आपके सामने अभी डाउनलोड किया, अगर मैंने डाउनलोड किया तो मेरे पास डाउनलोड में पड़ा हुआ है, यहां पर डाउनलोड आता है। ये देखिए tally नाम का आइकॉन पड़ा हुआ है। जब भी कोई चीज आप इंटरनेट से डाउनलोड करते हैं ना, तो वो ये डाउनलोड फोल्डर में मिलती है। और अभी आपके सामने ये tally को मैंने डाउनलोड किया तो ये मेरे पास पूरी की पूरी आ गई। मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूं टू टाइम, यहां पर जैसे ही जाएंगे ये हुआ हुआ। अभी आप जब भी आप अपने कंप्यूटर पे बैठेंगे ना, तो जैसे ही क्लिक करेंगे ऐसी स्क्रीन आ जाएगी। क्या लिखा है? ये tally prime है, इसका वर्जन रिलीज कौन सा है? 4.1 लेटेस्ट, मैंने अभी आपको बोला था। यहां तक जाएंगे, बस इंस्टॉल बटन दबाइए और इंतजार करिए, वेट कीजिए, आपको ऑटोमेटिकली मिलने लग जाएगा। तो आप लोगों ने देखा किस तरीके से हमने tally को इंस्टॉल किया। tally हमारे सामने आया और जैसे ही मैंने tally prime बटन दबाई, मेरा tally स्क्रीन के ऊपर स्टार्ट हो चुका है। मतलब ये हुआ, बहुत इजी प्रोसेस है, कोई ज्यादा टेंशन नहीं लेना है। एक आम बच्चा स्टूडेंट भी बस एक्सेप्ट बटन दबाया, आपके सामने tally आ जाएगा और लिखा हुआ आएगा this is welcome to Tally Prime.
हमें जब भी घर पे प्रैक्टिकल करनी है तो हमारे पास tally के इस तरीके से स्क्रीन पे आएगा। चूंकि tally का सॉफ्टवेयर अगर आपको बिजनेस पर्पस पे चाहिए तो लाइसेंस tally परचेस करना पड़ता है, समथिंग 18 से बीस हजार का आएगा। पर हमें तो एजुकेशनल वर्जन की जरूरत है, हम सीखने वाले। तो अगर आप लोगों को सीखना ही है तो फिर कोई माथा पच्ची मत कीजिए, आपको क्लिक करना है ट्राई फॉर एजुकेशनल वर्जन। जैसे हमने शुरुआत करी, यहां पर एक कंपनी लिखी हुई आ गई NETLINK INFOTECH। पता है ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि मेरी कंपनी पहले से बनी हुई थी और मेरी कंपनी बनी थी, वही मैंने tally को फिर से इंस्टॉल किया तो मेरा tally अनइंस्टॉल हुआ था, मेरा डेटा अनइंस्टॉल नहीं हुआ था। तो आपको टेंशन नहीं लेना है। अब ये कंपनी बनी हुई थी NETLINK की, मुझे अभी NETLINK की कंपनी से मतलब नहीं, मुझे तो आपकी एक कंपनी बनाना है। तो आप तो यही चाहोगे सर ये यहां से हट जाए, यानी जो कंपनी अभी ओपन हो गई ये हट जाए। तो कैसे हटाना है? सट में जाएंगे, यहां पर हमने सट कंपनी बटन दबाया, यहां पर लिखा हुआ है NETLINK INFOTECH, बस इसके ऊपर टू टाइम क्लिक करिए और इस कंपनी को बंद कर देंगे। अगर आपको जब भी, भी बंद करना है तो बस यहां जाएंगे, सट करेंगे, इस कंपनी को दो बार क्लिक किया, यहां पर ये बंद हो जाएगी। ये देखिए यहां से अभी हम लोग लेते हैं, अभी हमने यहां से क्लिक किया, मैं अपने कंप्यूटर से इसको बंद करूं तो ज़्यादा बेटर रहेगी। एक कंपनी थी, इसके ऊपर हमने क्लिक किया तो यहां पर अभी ये दिख रही है, अपने आप सेट हो जाएगी। जैसे हमने यहां पर, अब मुझे एक नई कंपनी बनाना है। अब जैसे ही मैं जब न्यू कंपनी बनाऊंगा, ये देखिए बस टू टाइम क्लिक किया, अब ये लाइन यहां से हट जाएगी। अब जो है, जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है वो अब आया। भाई मैं जहां जॉब करने गया उस दुकान की, उस कारपोरेट की, उस इंस्टीट्यूट की, या जो भी जगह हो, बिजनेस की जगह जहां आपका जॉब है या आपका खुद का बिजनेस हो, तो एक कंपनी तो आपको बनाना पड़ेगी। और कंपनी की डिटेल मुझे डालना है कि भाई जो भी कंपनी की डिटेल है वो क्या-क्या रहेगी, मैं डालूंगा यहां पर। कैसे डालना है? सबसे पहले मैंने कंपनी का नाम डाला, इंडियन सेल्स इंडस्ट्रीज, दुकान का नाम, कंपनी का नाम था इंडियन सेल्स इंडस्ट्रीज। एंटर किया, एड्रेस, भाई जो आपकी कंपनी है, जो आपकी फर्म है, जो आपकी शॉप है, उसका बिल आप कस्टमर को दोगे तो बिल के ऊपर एड्रेस क्या प्रिंट होगा? कुछ नहीं डाला तो भैया कोई प्रिंट नहीं होगा एड्रेस आपका। अब आपका मार्केटिंग प्रचार प्रसार कैसा होगा? तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपकी दुकान का, आपकी कंपनी का एड्रेस। तो मैंने यहां कर दिया AB road, Indore, Madhya Pradesh, MP. आप कौन सी स्टेट से बिलोंग करते हो ये बहुत जरूरी है, क्योंकि सरकार के अलग-अलग रेट्स भी है, अलग-अलग स्टेट के नॉर्म्स भी बदल जाते हैं। आपने डाला मध्य प्रदेश, आपका पिन कोड, आपका कंपनी का टेलीफोन नंबर, मोबाइल नंबर, जो भी आपका मोबाइल नंबर हो वो आपने मेंशन कर दिया, fax number, email number, website अगर है तो डालिए, नहीं तो कोई जरूरत नहीं है। अब ये यहां पर दो डेट आ जाती है। <coughs> स्टूडेंट, मैं कई सालों से देखते आया हूं, स्टूडेंट यहां बहुत कंफ्यूज्ड है। सबसे पहली चीज तो फाइनेंशियल ईयर क्या है। अब यहां पर इंपॉर्टेंट फाइनेंशियल ईयर का मतलब होता है आपके बिजनेस का ईयर। अगर ये साल चल रहा है तो इस फाइनेंशियल ईयर को बोला जाता है फर्स्ट अप्रैल 2024। यानी अगर मेरे से कोई यहां पर पूछे कि आपका फाइनेंशियल ईयर क्या है, हिंदी में बोला जाता है वित्तीय वर्ष, तो याद रखिए ये जो फाइनेंशियल ईयर की जब बात आएगी तो ये जो डेट होती है ना, ये है फाइनेंशियल ईयर। यानी मैंने बोला मेरा फाइनेंशियल ईयर फर्स्ट अप्रैल 2024 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2025, पर ये डेट मुझे डालने की जरूरत नहीं है। पहले से सरकार का नियम वही है, तो tally सॉफ्टवेयर ने भी क्या करा कि भैया हमारा फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट होगा 1 अप्रैल, तो थर्टी फर्स्ट मार्च डेट डालने की जरूरत ही नहीं है, कंप्यूटर जानता है। तो ये डेट आपको डालने की जरूरत नहीं है, आपको केवल ये डेट डालना है फाइनेंशियल ईयर। अब स्टूडेंट क्या करता है, यहां पर डाल देता है फर्स्ट अप्रैल और ये वाली डेट डाल देता है यहां पर। अब इससे क्या हुआ कि फाइनेंशियल ईयर 1 अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च और बुक बिगिनिंग, बुक बिगिनिंग का मतलब है <clears throat> आपने अकाउंट कब शुरू किया, तो स्टूडेंट गलती से यहां पर थर्टी फर्स्ट मार्च डाल देता, मतलब एक दिन दुकान चालू हुई और दूसरे दिन बंद हो गई।
याद रखिएगा, ये जो लाइन होती है इसको बोला जाता है बुक बिगनिंग। और बुक बिगनिंग का मतलब ये होता है कि आप जब जॉब करने जाते हैं तो आपके पास दो तरह के लोग आते हैं। एक तो जिस कंपनी में आप जॉब करने गए उनका तो कई सालों से बिजनेस चले आ रहा है, तो फिर आपको कंपनी बनाने की जरूरत ही नहीं होगी। आपको डायरेक्टली जो परचेज, सेल, रिसीव, पेमेंट, जो एक्सरसाइज, जो एंट्रीज करना है ना, वही करेंगे। परंतु अगर आपको, अगर मान लीजिए आप एक ऐसी जगह जॉब करने गए जिनका बिजनेस आज ही से उन्होंने अपनी कंपनी स्टार्ट करी और आज ही से अकाउंटिंग शुरू करी, तो यहां पर आप डालेंगे जैसे आज से किसी ने बिजनेस शुरू किया फर्स्ट जुलाई 2024, ये वो डेट है जिस दिन से मैं अपना बिजनेस स्टार्ट करूंगा। तो मैं यहां पर क्या करूंगा, जब मैं यहां पर जाऊंगा तो मुझे यहां पर करना है फाइनेंशियल ईयर, यही रखना है और बुक बिगिनिंग डालना है 1 जुलाई 2024, यानी मैंने आज मेरा बिजनेस शुरू हुआ, आज फर्स्ट जुलाई है और आज ही से मैंने बिजनेस शुरू करा और कुछ नहीं करना है। यहां पर बेस करेंसी, इंडियन करेंसी सब लिखा हुआ आया, आपको कुछ नहीं करना। अब आप एक दिमाग में एक चीज सोच रहे हैं, सर ये कंपनी तो बन गई है पर इसमें पासवर्ड तो डाला नहीं, ये तो कोई भी चोरी कर लेगा आपका डेटा। एग्जैक्ट मैंने यहां पासवर्ड नहीं डाला, मैंने यहां पर कुछ भी नहीं किया। अगर आपको एकदम सिंपल, एकदम नॉर्मल कंपनी बनाना है तो दिस इज बेटर. पर आप चाहते हो कि सर मेरी कंपनी का डेटा नहीं चोरी हो जाए, मेरी कंपनी का डेटा चोरी होगा तो मैं तो परेशान हो जाऊंगा, क्या करें? तो भैया इसमें सिक्योरिटी लगा देते हैं अपन, हर कोई व्यक्ति इसमें चेंज नहीं कर पाएगा, सिक्योरिटी कहां से लगेगी? तो यहां पे जाएंगे, यहां पर ऑप्शन बहुत सारे आते हैं, हम यहां से ऑप्शन आखिरी में मिलेगा जहां पर हम बहुत सारी चीजें दे देंगे। अभी मैंने एकदम सिंपल कंपनी बनाई, कंपनी बनाने के बाद में आ गया। अभी ये सब चीजों के बारे में अपन पढ़ेंगे। ये हुई वो कंपनी जिसके अंदर सिर्फ मिनिमम चीजें डाली थी मैंने। अब आप देखिए, your financial year first April 2024 से थर्टी फर्स्ट मार्च, करंट डेट आज मंडे है फर्स्ट जुलाई। आपकी कंपनी का नाम है इंडियन सेल्स इंडस्ट्रीज लिमिटेड। आपकी लास्ट वाउचर एंट्री कुछ नहीं करी, अभी सिर्फ मैंने कंपनी बनाई, इसमें अभी मैंने कुछ नहीं किया। अब आपने बोला सर और कुछ तरीका होता है क्या कंपनी में, और कुछ पासवर्ड प्रोटेक्शन होता है? यस, पासवर्ड प्रोटेक्शन होता है। अभी मैं सेकेंड कंडीशन पे एक कंपनी और बना के दिखाऊंगा जिसके अंदर मैं आपको बताने वाला हूं किस तरीके से आप एक कंपनी के अंदर पासवर्ड प्रोटेक्शन भी डाल सकते हैं। कंपनी ही आपकी सिक्योरिटी आएगी, जो भी आपको डिटेल रखना है, जो भी आपको इंफॉर्मेशन रखना है, तो यहां पर मुझे ज्यादा से ज्यादा चीजें रखना है, पासवर्ड प्रोटेक्शन रखना है, तो या तो कीबोर्ड से F12 button दबाइए या कोने पे एकदम कॉर्नर पे यहां पर कॉन्फ़िगर लिखा रहेगा, F12 यानी कॉन्फ़िगर। और मैंने यहां पर बोला कि मुझे एड्रेस भी डालना है, पासवर्ड भी डालना है, एक्सेस सभी चीजों को मैंने ऑन कर दिया। ऑन करने से क्या हुआ, इधर देखो पासवर्ड प्रोटेक्शन की फैसिलिटी भी आ गई, इधर और भी नीचे बहुत सारे फॉर्मेट बढ़ गए। क्यों बढ़े? क्योंकि भाई मैंने यहाँ पर कुछ चीजों को और भी ऑन कर दिया। अब देखिए एक दिन में मैं बहुत सारी चीजें बता दूंगा, हो सकता है आपको समझ में भी नहीं आए। चीजें उतनी ही अपन पढ़ेंगे ना जितनी आपको समझ में आएगी। दो दिन थोड़ा सा चीजें ज्यादा लगेगी, फिर एकदम इक्वलेंट हो जाएगी, छोटी छोटी चीजें हम पढ़ते चलेंगे। अभी मैंने एक कंपनी बनाई जेपी इंडस्ट्रीज, अब पासवर्ड भी देख के देखता हूं, एमजी रोड इंदौर, हमने पूरी डिटेल डाली, फाइनेंशियल ईयर जो पढ़ के आए। अब मैं चाहता हूं यहां पर कि मेरी कंपनी में मैं डालना चाहता हूं पासवर्ड, मेरा डेटा बहुत इंपॉर्टेंट है, चोरी नहीं हो जाए। तो मैंने यहां पर क्या करा, यहां पर जाके मैंने यस करा। अब मेरे से कंप्यूटर पूछेगा आपकी कंपनी का यूजर नेम क्या है, आपकी कंपनी का पासवर्ड क्या है। मैंने यूजर नेम डाल दिया मेरी कंपनी का नाम जेपी, और पासवर्ड डाल दिया यहां पर one two three one two three। कोशिश करिए पासवर्ड कॉम्प्लेक्स लो, न्यूमेरिकल कैरेक्टर मिक्स ले लो, तो कोई भी चोरी होने का डर नहीं रहेगा। बस इतना करके आप बाहर आ जाओ। मतलब अब मेरी कंपनी में सिक्योरिटी आ गई। देखो यूजर यहां तो आ गया, अब पूछ रहा है बताओ यूजर नेम क्या है, तो मैंने डाल दिया जेपी। पासवर्ड क्या है, तो मैंने डाल दिया वन टू थ्री। अभी मैंने इजी डाला है, इतना इजी मत डालिएगा आप। सबसे कमजोर पासवर्ड होता है वन टू थ्री एबीसी, इसलिए वो नहीं डालना है। मैंने अभी यहां पर गया और कंपनी बना के देखो आपके सामने खुल गई। इसको बोलते हैं हम लोग tally में कंपनी बनाना। अभी मैंने आपको ज्यादा चीजें नहीं बताई, आज मैंने सिर्फ आपको उन चीजों के बारे में बताया जो बहुत इंपॉर्टेंट थी। कंपनी बनाना, कंपनी के अंदर काम करना, कंपनी के अंदर क्या-क्या करेंगे, कंपनी डिलीट कैसे होगी, कंपनी में और क्या-क्या कर सकते हैं, ऐसी कई सारी चीजें चलेगी। जो कंपनी मैंने बनाई वो कंपनी मुझे हटाना है तो हटाने के लिए भी आप जाएंगे, इस तरीके से यहाँ जाएंगे, यहाँ पर आपको दिखाई देगा अल्टर दिखाई देगा, उसके ऊपर आप जाएंगे और आपके कीबोर्ड में आल्ट प्लस डी बटन होती, अल्टर बटन दबा के रखना, डी बटन दबा के यस कर देना, आपकी कंपनी डिलीट हो गई। एक बार और पूछेगा तो मैंने इसको यहां पर डिलीट कर दिया। कभी भी याद रखिएगा, जो कंपनी आपकी ओपन हुई है उस कंपनी को अगर आपको डिलीट करना है तो कैसे डिलीट करेंगे। देखिए ये कंपनी को हटाना है, इस पे दो बार क्लिक किया, ये कंपनी आपके सामने ओपन हो चुकी है। अगर इस कंपनी को डिलीट करना है, यहां जाइए, यहां पर अल्टर नाम का ऑप्शन मिला मिलेगा और इसी ऑप्शन के अंदर जाएंगे, कीबोर्ड पे अल्टर प्लस डी बटन दिखाई देगी, क्लिक करेंगे, यस करेंगे, आर यू श्योर, यस, मैंने इस कंपनी को डिलीट कर दिया। बाय the वे आपका मूड हो कि नहीं सर इस कंपनी को डिलीट नहीं करना है, इस कंपनी का एड्रेस बदलना है, इस कंपनी का पासवर्ड बदलना है, इस कंपनी का एड्रेस बदलना है, फिर आपको कुछ नहीं करना है, फिर आपको जाना है कंपनी में, वही चीज कंपनी कंपनी में जाएंगे, यहां पर दिखाई देगा अल्टर या चेंज भी दिखता है, एक ही बात है। आप अपनी कंपनी में जाएंगे, कुछ नाम में बदलाव करना है तो आप यहां पर जाएंगे, अल्टर बटन दबाएंगे, अगर एड्रेस बदलना है, कुछ भी बदलना है, जो चेंज करना है आप यहां पर चेंजेस भी कर सकते हो। हर एक चीज मैं आपको बारीकियों से ले चलूंगा, पूरी चीज बताऊंगा, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हो सकती। तो हमने एक शुरुआत आज करी।